हेलो दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल MBHub में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने बला हूँ कि आप भी अपने WhatsApp का निव आईडी कैसे बना सकते हैं और अपने WhatsApp को कैसे चला सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं बट उससे पहले इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरू करिजेगा तो सिम्पली आपको अपने WhatsApp की निव आईडी बनाने के लिए WhatsApp को ओपेन कर लेना है जैसे ही उपेन करेंगे तो आपको कुछ इस परकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा जिसमें सबसे पहले आपको अपना Language यहाँ पे सलेट कर लेना है तो सिम्पली आप जिस वी भासा को यहाँ पे रखना चाहते हैं उस बले भासा पे क्लिक कर लेना है जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक दूसरा निव इंटरफेस देखने को मिल जाएगा तो सिम्पली आपको इसमें सबसे नीचे Agree and Continue पे क्लिक कर देना है जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे Allow कर देना है Allow करने के बाद आप जीस भी नमबर से अपने WhatsApp की ID बनाना चाहते हैं उस वाले Mobile नमबर को यहाँ पे फिल कर लेना है तो चलिए हम अपने Mobile नमबर को यहाँ पे फिल कर लेते हैं और जैसे ही आप फिल कर लेंगे उसके बाद आपको सबसे नीचे Next पे क्लिक कर लेना है जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस परकार के दो ओप्सन देखने को मिल जाएगा तो Simply आपको यहाँ पे Continue पे क्लिक कर लेना है तो अगर आप Continue पे क्लिक करते हैं तो आपके जितने भी Mobile में नमबर सेव है और आपके फोटो है वो आपके WhatsApp में भेजने के लिए एलाव हो जाएंगे तो Simply आपको यहाँ पे Continue पे क्लिक कर लेना है और Continue करने के बाद आपको एलाव पे क्लिक कर देना है फिर से एलाव कर देना है एलाव करने के बाद आपको कुछ इस परकार के दो ओप्सन देखने को मिल जाएंगे तो simply आपको ये skip पे क्लिक कर देना है आपको यहाँ पे कुछी इस परकार के इंटरफेस देखने को मिल जाएंगे तो simply आप अपने whatsapp में अपना जो भी नाम रखना चाहते हैं यहाँ पे क्लिक कर लेंगे तो चली हम अपने channel का नाम ही रख लेते हैं और नाम रखने के बाद आप अपने profile का फोटो भी select कर लेंगे तो simply अपने whatsapp id में अपना फोटो लगाने के लिए उपर camera वाले option पे क्लिक कर लेंगे और gallery से जाकर और अपने gallery से एक फोटो चूज कर लेंगे और photo चूज करने के बाद नीचे done पे क्लिक कर लेंगे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका यहां पे profile फोटो लग जाएगा उसके बाद आपको सबसे नीचे next पे क्लिक कर देना है जैसे ही next पे क्लिक करेंगे तो आपका new whatsapp id बन कर तयार हो जाएगा और यहां पर आपके जो भी mobile number में number save होगा वो यहां पे देखने को मिल जाएगे और whatsapp id बनाने के बाद simply आपको एक setting कर लेना है ताकि कोई भी आपके whatsapp को hack नहीं कर पाए तो simply उसे on करने के लिए कोने वाले option 3.पे क्लिक कर लेना है और सबसे नीचे setting पे क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद आपको account पे क्लिक कर लेना है और account पे क्लिक करने के बाद आपको second वाले option 2 step verification पे क्लिक कर लेना है जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहां पे आपको turn on का option देखने को मिल जाएगा तो simply आपको नीचे turn on पे click करके और इस वाले setting को on कर लेना है दोस्तो आज का ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक like करके channel को subscribe जरूर कर लिजेगा मिलते हैं किसी और next वीडियो में तब तक के लिए bye